हेलो फ्रेंड्स, इस वीडियो में हम बात करेंगे bidding strategies के बारे में। ठीक है, नॉर्मली सीपीसी, सीपीएम तो हम यूज़ करते हुए आ रहे हैं, लेकिन उसके अलावा भी कुछ bid strategies हैं जो हम यूज़ कर सकते हैं। तो स्टार्ट करेंगे हम। पहली bid strategy है यहाँ पे मैनुअल सीपीसी। मैनुअल सीपीसी जो हम यूजुअली यूज़ करते हैं और सबसे पहले हमने वही यूज़ करी थी। With manual CPC bidding you can set a maximum price on the cost of someone clicking on your ads. मतलब क्या है कि आप मैक्सिमम अमाउंट Google को बताते हो। मैनुअल का मतलब है कि जो आप मैनुअली Google को बता रहे हो कि सपोज हंड्रेड रुपीज़, तो वो जो हंड्रेड रुपीज़ है वो आपकी साइड से मैक्सिमम अमाउंट है जो Google चार्ज कर सकता है फॉर अ क्लिक, या जब कोई आपकी ऐड पे क्लिक करेगा तो Google maximum hundred rupees charge कर सकता है, उससे ऊपर नहीं जा सकता। वो होता है manual bidding का मतलब। If you enter max CPC bid, इसको मैक्स सीपीसी भी बोलते हैं, maximum cost per click bid, and someone clicks on your ad, that click won't cost you more than maximum CPC. तो जब कोई ऐड पे क्लिक करेगा तो उससे ज़्यादा चार्ज नहीं कर सकते, but you will often be charge less, ज़्यादातर कम ही चार्ज करते हैं, समटाइम्स मच लेस, डिपेंड करता है you know आपके नीचे जो ऐड आ रही है वो कितना पे कर रहा है, तो Google उससे एक पॉइंट ऊपर चार्ज करता है आपसे। तो जो आप Google को बता रहे हो that is maximum CPC, और जो Google आपसे डिडक्ट करता है that is actual CPC. That final amount you are charge for a click is called your actual CPC. Manual bid और CPC is equal to maximum bid और सीपीसी, तो मैनुअल is your maximum, ठीक है ना, लेकिन जितना Google चार्ज करता है that is actual CPC, ठीक है। तो मैनुअल सीपीसी एक बहुत बेसिक सा ऑप्शन है जो हमने काफ़ी बार यूज़ किया है। नेक्स्ट ऑप्शन देखते हैं। अब मैं कितनी बार बोलता हूँ कि ये ऑप्शन आप पहले यूज़ करो, क्योंकि जब आप किसी न्यू प्रोडक्ट एंड सर्विसेज का कैंपेन चलाते हो तो आपको आइडिया नहीं होता है कि कंपटीशन कितना है, बिड कितनी रखनी चाहिए, ठीक है ना, कॉम्पिटिटर्स ने कितनी रखी हुई है। तो आप शुरू में अगर मैक्सिमाइज clicks पे चलाओगे तो इसका एक पॉजिटिव और एक नेगेटिव बताता हूँ। मैक्सिमाइज क्लिक क्योंकि एक ऑटोमेटेड फीचर है, स्मार्ट बिडिंग ऑप्शन है, ठीक है ना, तो यहाँ पे Google you know अपने एंड से ऑप्टिमाइजेशन करता है, तो हिट एंड ट्रायल करता है Google. तो अगर मैं मैक्सिमाइज क्लिक करूँगा तो ऐड मेरी शुरू में फुल फ्लो में चलती नहीं है, ठीक है ना। Google बहुत सारे एक्सपेरिमेंट्स करता है, कभी ऑन करेगा, कभी ऑफ करेगा, कभी किसी को दिखाएगा, कभी किसी को दिखाएगा, अपने एंड पे ये एक्सपेरिमेंट्स करता है। तो इसके अंदर according to Google ten to fifteen days का टाइम लगता है एक कैंपेन को फुल्ली ऑप्टिमाइज होने में। तो तब तक वो प्रॉपरली नहीं चलता, तब तक आपको you know Leads तो दूर की बात है, क्योंकि शो ही लिमिटेड करता है तो ट्रैफिक भी बहुत लिमिटेड आता है। जितना आपका बजट है वो भी पूरा स्पेंड नहीं होगा क्योंकि वो एक्सपेरिमेंट मोड। तो जब आप मैक्सिमाइज clicks लेते हो तो आप कभी भी देखना स्टेटस में लिखा होगा लर्निंग, मैक्सिमाइज clicks लर्निंग। लेकिन जब आप मैनुअल लेते हो तो कोई लर्निंग नहीं होता। लेकिन मैनुअल में क्या है, आपको वन बाय वन, जैसे एक कीवर्ड तो हंड्रेड रुपीज़ में ओके है, लेकिन दूसरा अगर मोर कॉम्पिटेटिव है तो हंड्रेड रुपीज़ उसके लिए कम है, उसको शायद वन फिफ्टी चाहिए, वन ट्वेंटी चाहिए। तो आपको एक एक कीवर्ड की बिड पूरा दिन ऑल द टाइम ऊपर नीचे करते रहनी पड़ेगी। तो मैक्सिमाइज clicks एक बहुत कन्वीनियंट ऑप्शन है लॉन्ग रन के लिए, लेकिन शुरू में थोड़ा सा टाइम लेता है, लेकिन एक बार फ्लो में आ गया, बहुत अच्छी bidding strategy है, ठीक है। तो maximize clicks is an automated bid strategy that sets your bids to help get as many clicks as possible within your budget. तो मेरा तो ये मानना है कि जैसे वो बोल रहा है help you get as many clicks, तो एज मेनी clicks तो तब आएंगे जब मेरी ऐड दिखेगी। कहाँ दिखेगी, टॉप पे कि बॉटम में? टॉप पे। और टॉप पे जब दिखेगी तो कम कैसे चार्ज कर सकता है, तो चार्ज भी मैक्सिमम करेगा, तभी विजिबिलिटी मैक्सिमम होगी, तभी क्लिक ज़्यादा आएंगे और तभी लीड ज़्यादा आएंगे। तो सारा गेम तो पैसों का है, ठीक है ना। अब मैक्सिमाइज clicks में एक ऑप्शन होता है कि जैसे आपने Google को तो अलाउ कर दिया कि आप मेरी बिड सेट करो, लेकिन अगर Google you know आपको नहीं पता कि कितना ऊपर भी जा सकता है, आपने तो Google पे छोड़ दिया, अब Google अगर फोर हंड्रेड रुपीज़ पर क्लिक चार्ज कर लेगा तो एक बार जो चार्ज हो गए वो तो रिफंड नहीं हो सकता। तो आप वहाँ पे एक ऑप्शन होता है जिसको बोलते हैं बिड कैप, ठीक है ना। आप एक मैक्सिमम लिमिट Google को दे सकते हो कि आप मुझसे वन फिफ्टी रुपीज़ से ज़्यादा चार्ज नहीं करोगे, तो वो वन फिफ्टी से ऊपर कभी भी नहीं चार्ज करेगा। तो ये तो मैनुअल जैसा हो गया। लेकिन जब आप शुरू में मैक्सिमाइज क्लिक चलाते हो तो कोई रिस्ट्रिक्शन मत दो, let Google decide all the things for at least a week. उसके बाद उस डेटा के बेसिस पे फिर आप डिसाइड करो और आपको आइडिया भी होगा कि कितना ऊपर जा रहा है, कितना नीचे जा रहा है और एवरेज बिड आपकी क्या रह रही है, ठीक है ना। उसके लिए आपको छोड़ना पड़ेगा। Google Ads focuses on increasing clicks for your campaigns while spending a target amount. जितना आपने टारगेट सेट किया बजट, उसमें आपको मैक्सिमम clicks लाने की कोशिश करता है, ऑब्वियसली करेगा, क्योंकि जो भी खर्चा हो रहा है उसकी अर्निंग है, तो वो चाहेगा कि उसकी अर्निंग बढ़े, तो वो मेरा पूरा बजट स्पेंड कराने की पूरी कोशिश करेगा। और वो मैं भी चाहता हूँ, क्योंकि जितना मेरा you know allocated budget है, मैंने फाइव हंड्रेड रुपीज़ खर्चना है, क्योंकि मैंने तो मन बनाया हुआ खर्चने का, तो बच जाएगा तो मैं उसको लॉस मानता हूँ। अगर सपोज दो सौ रुपये बच गए, दो सौ में चार लीड और आ जाती, एक कन्वर्ट हो जाती, उससे मैं टेन थाउजेंड रुपीज़ अर्न कर लेता, तो टू हंड्रेड बेटर है कि टेन थाउजेंड। वैसे एंगल से सोचता हूँ मैं। You can set up custom ad scheduling to show your ads on certain days or during specific times and use the maximize click strategy to focus on increasing clicks during those days and times. कभी-कभी क्या होता है कि आपकी ऐड नॉर्मल चल रही है, लेकिन सैटरडे संडे क्योंकि you know कंपटीशन बढ़ने से आपकी जो कंपटीशन में बिड बढ़ जाती है, लेकिन आपने क्योंकि मैनुअल सेट की हुई है तो आपकी ऐड दिखनी बंद हो जाएगी। लेकिन अगर मैक्सिमाइज clicks है तो कभी भी अप एंड डाउन होता है तो वो बिड भी अप एंड डाउन अपने आप हो जाएगी, कंपटीशन कम में कम हो जाएगी, कंपटीशन ज़्यादा में बढ़ जाएगी, ठीक है ना। दिन में अगर आप ऐड चला रहे हो, हो सकता है कि आफ्टरनून में you know competition बढ़ जाता है तो बिड ज़्यादा की रिक्वायरमेंट होती है तो ऑटोमेटिकली बढ़ा लेगा। कभी नाइट में कम होती है तो कम भी कर लेगा। जैसे अर्ली मॉर्निंग कभी कभी मैं देखता हूँ थर्टी रुपीज़ का क्लिक आता है मेरा, लेकिन आफ्टरनून में देखता हूँ वन फिफ्टी का भी आता है। तो डिपेंड्स ऑन कॉम्पिटिशन। तो मैक्सिमाइज clicks है तो ऊपर नीचे ईजिली हो जाता है, अदरवाइज नहीं होता, ठीक है ना। तो कई बिजनेसेस ऐसे हैं जिसमें वीकडे में कम और वीकेंड में ज़्यादा ट्रैफिक रहता है। कई बिजनेस ऐसे हैं कि दिन में नहीं रात में ज़्यादा लोग Search करते हैं, तो डिपेंड करेगा। तो this is your maximise clicks strategy जो आप नॉर्मल कैंपेन बनाते हुए चूज कर सकते हो। वहीं पे ऑप्शन होता है मैनुअल clicks का भी, वहीं पे होता है मैक्सिमाइज clicks का भी ऑप्शन, ठीक है ना। तो maximise clicks means that you are letting Google decide your bid on your behalf, ठीक है। आगे चलते हैं, अब clicks की बात कर ली। clicks में मैनुअल clicks में मैक्सिमाइज मतलब ऑटोमेटिक। अब बात कर रहा हूं मैं सीपीए की। सीपीए का मतलब cost per acquisition, cost per action, cost per lead, cost per sale. मतलब जो भी आप चाह रहे हो कि यूजर आपकी वेबसाइट पे आके करे, that is the action you want visitor to take, ठीक है ना। तो वो आपके लिए क्या हो गया, एक conversion हो गया, ठीक है ना। तो यहाँ पे Google चार्ज करेगा conversion में। मैं चाहता हूँ मेरी वेबसाइट पे आके Google यूजर फॉर्म भरे, तो फॉर्म भर के जो जाएगा वो मेरे लिए conversion है। हो सकता है वो ज्वाइन करे ना करे, वो बात की बात है, लेकिन फॉर मार्केटिंग लीड जो है वो एक conversion कंसिडर होता है। तो target CPA is an AdWord smart bidding strategy. अब सपोज मैंने Search में ऐड चलाई और मैंने सीपीए पे चला दी कि मैं Google को जब कोई फॉर्म भरेगा हज़ार रुपये दूंगा, ठीक है। अब Google पे मैं तो सीपीए पे चला रहा हूँ, लेकिन और बहुत सारे लोग जो हैं वो तो सीपीसी पे चला रहे हैं, सीपीएम नहीं होता यहाँ पे, Search की बात कर रहा हूँ मैं। तो सीपीए मैंने सेट किया हुआ है, बाकी सपोज चार लोग जो मेरे साथ कम्पीट कर रहे हैं उन्होंने सीपीसी सेट किया हुआ है। तो Google कैसे कंपेयर करेगा, कैसे डिसाइड करेगा कि किसको दिखाना है किसको नहीं दिखाना, किसकी बिड ठीक है किसकी ऑप्टिमल नहीं है। या तो उनको सीपीए में कन्वर्ट करेगा या मुझे सीपीसी में कन्वर्ट करेगा। तो वो क्या करता है, मुझे सीपीसी में कन्वर्ट करता है। सपोज मैं बोल रहा हूँ कि मैं हज़ार रुपये दे रहा हूँ एक conversion के, Google मेरी हिस्ट्री में जाता है। अगर मैंने conversion सेट किया हुआ है तो Google देखता है कि अभी तक जब से मैंने conversion सेट किया है तब से लेकर अब तक मेरी पर conversion value कितनी आ रही है। मतलब कैसे निकालेगा ये, टोटल मैंने खर्चा कितना किया डिवाइडेड बाय कितने conversions आए इज इक्वल टू पर conversion. एक conversion की उसने वैल्यू देखी कि एवरेज आ रही है बारह सौ, आपने कितनी सेट करी हज़ार रुपये, तो हो सकता है नहीं दिखाएगा। तो आपको ये होमवर्क पहले ही करना है। क्या करना है, पहले अपना you know जब से आपने conversion सेट किया तब तक कितना स्पेंड किया है, कितने conversion आए उसको डिवाइड करो, पर conversion की वैल्यू आ जाएगी, उसके नियर अबाउट रखो कुछ, ज़्यादा कम और ज़्यादा तो कोई भी नहीं रखता, कम रखोगे तो ऑब्वियसली ऐड नहीं चलाएगा। अब कैसे लेता है वो आइडिया, Google देख रहा है कि पचास क्लिक आए हैं और पाँच conversion आए, मतलब हर दस क्लिक में एक conversion आता है। आपने सेट किया हज़ार रुपये, तो वो हज़ार को दस से डिवाइड करेगा और आपकी सीपीसी निकाल लेगा, क्योंकि दस clicks में एक conversion आता है। तो जो आपने बोला कि एक conversion के मैं हज़ार रुपये दूंगा, तो उसने उसको दस से डिवाइड कर लिया जितने clicks आपके एवरेज अभी तक आ रहे थे, तो आपका आ गया पर क्लिक का वैल्यू पर सीपीसी का वैल्यू कितना आ गया, हंड्रेड रुपीज़। अब हंड्रेड रुपीज़ बाकी कॉम्पिटिटर्स के हिसाब से कॉम्पिटिटिव है या नहीं है? कोई डेढ़ सौ दे रहा है, कोई दो सौ दे रहा है, कोई ढाई सौ दे रहा है, आपकी एवरेज पड़ रही है सौ रुपये, तो आपकी ऐड चलेगी नहीं। अगर आपको चलानी है तो आपको बढ़ानी पड़ेगी। ये तो मैं आज का सिनेरियो बता रहा हूँ। अगर सपोज डाउन द लाइन छः महीने के बाद कंपटीशन और बढ़ा तो बिड बढ़ेगी, तो वो जो पहले आपने सेट किया है हज़ार रुपये, वो चलेगा ही नहीं आगे जाके। फिर टाइम आपको बढ़ाना पड़ेगा। ऐसे तो ये जो दस साल से ऐड चला रहा है, दस साल पहले उसने सी पी एस सेट किया था, आज भी वही थोड़ा ना चल रहा होगा, कॉम्पिटिशन बढ़ गया, उसको बढ़ाना पड़ेगा। Google is a businessman, उसको पैसों से मतलब है। आप सी पी ए लो, सी पी सी लो, उसका एक ही ऑब्जेक्टिव है, टू अर्न, ठीक है ना। तो जब भी कंपटीशन बढ़ेगा तो पुराने चार्ज पे clicks नहीं मिलेंगे आपको, आपको बिडिंग इंक्रीज करनी पड़ेगी, ठीक है। तो टारगेट सीपीए सिंपल चीज़ है। टारगेट सीपीए के अंदर जस्ट लाइक मैनुअल है। टारगेट सीपीए मतलब आप बोल रहे हो मुझे हज़ार रुपये में चाहिए, तो आपने बता दिया, जैसे मैनुअल सीपीसी में आप बताते हो कि मुझे सौ रुपये का एक क्लिक चाहिए, यहाँ पे आप बता रहे हो मुझे हज़ार रुपये का कन्वर्जन चाहिए, उसको वो सीपीसी में कन्वर्ट कर लेता है और अकॉर्डिंगली ऐड दिखाता है। और पैसे लेकिन तभी काटेगा जब कन्वर्जन होगी, उससे पहले नहीं काटेगा। मेरे सिनेरियो में बहुत सारे ऐसे मैं देखता हूँ कि फॉर्म कम लोग भरते हैं, कॉल ज़्यादा लोग कॉल करते हैं, तो कॉल तो ट्रैक नहीं होती, ठीक है। कॉल क्लिक कोई करे तो ट्रैक हो जाती है, फॉरवर्डिंग नंबर से ट्रैक हो जाती है, लेकिन अगर कोई वेबसाइट पे जाके you know देख के डायल कर देगा तो वो ट्रैक नहीं हो सकती, अगर कन्वर्जन नहीं लगाया हुआ तो। अब यहाँ पे एक चीज़ क्या होती है कि Google आपको एक फॉरवर्डिंग नंबर देता है। पहले आपको Google you know एक प्रोसेस होता है, ऑटोमेटिक भी और मैनुअल भी। ऑटोमेटिक करोगे तो Google आपसे आपका नंबर पूछेगा, आपने अपना नंबर बताया, ऑटोमेटिक Google आपकी वेबसाइट पे जाके वो नंबर डिटेक्ट करेगा और उसको अपने फॉरवर्डिंग नंबर से चेंज कर देगा। तो जब भी कोई वो नंबर डायल करता है, जस्ट लाइक जस्ट डायल, तो जब जब जस्ट डायल में जाते हो बहुत सारी प्रोफाइल्स में जाना, वो जो नंबर्स आपको दिखते हैं ना, जब वो उस पर डायल करते हो वो रीडायरेक्ट हो जाते हैं उस बिजनेस के नंबर पे। वो जो नंबर आप देख रहे हो वो बिजनेस का नंबर नहीं होता। सेम वे यहाँ पे Google आपको एक फॉरवर्डिंग नंबर प्रोवाइड करेगा, जो भी उससे डायल करेगा Google डिटेक्ट करेगा कि ये you know इस पेज पे आया था तभी उसको ये नंबर दिखा, इसने डायल किया तो वो कन्वर्जन में काउंट करेगा, ठीक है ना। फिर कोई फॉर्म भरेगा तो वो तो काउंट हो ही जाता है। और अगर आपके पास टोल फ्री है तो वो चीज़ें और कन्वीनियंट हो जाती है, लेकिन बहुत रेयर ही होता है लोगों के पास टोल फ्री। तो ये जो टारगेट सीपीए है ये एक मैनुअल सीपीए भी बोल सकते हैं इसको। आप Google को मैनुअली बता रहे हो कि इतने में मुझे कन्वर्जन चाहिए, अगर Google दिखा सकता है तो दिखा देगा, नहीं तो फिर आपको प्राइस बढ़ाना पड़ेगा। अब जैसे मैनुअल सीपीसी के बाद मैक्सिमाइज clicks था, अब टारगेट सीपीए के बाद अगला ऑप्शन क्या है, मैक्सिमाइज कन्वर्जन। ये भी ऑटोमेटिक फीचर हो गया। जैसे आप सीपीए में तो बताते हो कि मुझे इतने में चाहिए, इसमें कुछ नहीं बताना, इसमें तो आपका जो बजट है ना, बजट को एग्जॉस्ट करना उसकी ड्यूटी है। तो आपके बजट के हिसाब से या जिस भी आप इंडस्ट्री में हो या जो भी कीवर्ड्स हैं आपके, हर चीज़ यहाँ पे ऑटोमेटिक है। मैक्सिमाइज जहाँ लग गया ना, मैक्सिमाइज कन्वर्जन, Google आपको कह रहा है कि मैं आपको मैक्सिमाइज कन्वर्जन दूंगा, लेकिन मैक्सिमाइज कन्वर्जन देने के लिए वो क्या करेगा, विजिबिलिटी बढ़ाएगा, प्राइस ज़्यादा चार्ज करेगा, तभी तो कन्वर्जन आएगा। तो मैक्सिमाइज का मतलब ऑटोमेटिक, ऑटोमेटिक का मतलब Google की कोई लिमिट नहीं है, कितने भी ऊपर जा सकता है, लेकिन आप एक लिमिट दे सकते हो। तो अगर आपने लिमिट दे दी तो फिर टारगेट सीपी हो गया है। तो तो मैक्सिमाइज करना तो फिर मैक्सिमाइज ही रख के देखो एटलीस्ट कुछ टाइम तक, सो that कि आपको पता चले कि कितने की मुझे कन्वर्जन पड़ रही है। फिर उतना अमाउंट आप मैनुअल जो टारगेट सीपी है उसमें अंदर भी चला के देख सकते हो। तो it's all about hit and trial, चला के देखोगे तो वही पता चलेगा कि कौन सी bidding strategy आपके लिए काम कर रही है, clicks वाली की कन्वर्जन वाली। अब अगली देखते हैं व्यूबल सीपीएम। एक पहले होती थी सीपीएम, ये Display में चलती है, Video में भी चलती है आजकल। सीपीएम का मतलब होता था cost per thousand impressions, cost per thousand impression. जैसे क्लिक का तो पर क्लिक का चार्ज होता है, इंप्रेशन का होता है हज़ार इंप्रेशन पे एक सर्टेन अमाउंट चार्ज करता है Google. अब सीपीएम जो पहले होता था, जैसे आप मेरी वेबसाइट से कोई होके गया और मेरी ऐड उसको दिख रही है हर जगह पे, अब वो एक पेज पे गया, मेरी ऐड चल रही है बॉटम में और वो बॉटम तक गया ही नहीं, लेकिन फिर भी मेरा इंप्रेशन काउंट होता था। लेकिन अभी जो सीपीएम को कन्वर्ट कर दिया व्यूबल सीपीएम में, जिसको वीसीपीएम बोलते हैं, इंप्रेशन तब तक काउंट नहीं होता जब तक यूजर मेरी ऐड देख नहीं लेगा। अगर वो बॉटम में नहीं गया और मेरी ऐड चल रही थी तो इंप्रेशन काउंट नहीं हुआ, लेकिन अगर वो बॉटम में जाता है और उसको मेरी ऐड दिखती है तो ही इंप्रेशन काउंट होगा। तो उसको बोलते हैं viewable impression. With VCPM bidding you bid for your ad based on how often it appears in a viewable position. कितनी बार यूजर ने उसको देखा तभी चार्ज करेगा। You set the maximum amount you want to pay for viewable ads. Maximum amount मतलब मैक्सिमम के मतलब मैनुअल अमाउंट किया मैं इतना पे करूंगा हज़ार इंप्रेशन का, whether they are clicked और नॉट, मतलब उस पर क्लिक होते हैं जब आपकी ऐड दिखाई उसने, क्लिक हुआ या ना हुआ, पैसे उतने ही कटेंगे जितने सपोज आपने बोला कि मैं हंड्रेड रुपीज़ दूंगा पर थाउजेंड इंप्रेशन, तो अगर सौ क्लिक भी आते हैं या एक भी नहीं आता, पैसे उतने ही कटेंगे, क्योंकि ये सीपीएम पे चला रहे हो, clicks पे नहीं चला रहे। तो clicks का यहाँ पे कोई रोल नहीं है, होते हैं तब भी कोई पैसा नहीं ज़्यादा चार्ज होंगे और नहीं होते तब भी कोई ज़्यादा नहीं चार्ज होंगे और ना कम होंगे। जितना आपने सेट किया है उतना आपका मैक्सिमम है। कम चार्ज तो हमेशा पॉसिबिलिटी है कि कर सकता है, लेकिन ऊपर नहीं जा सकता। Your max viewable CPM bid may win different levels of impressions at different prices than previous max CPM bids. ठीक है, तो डिफरेंट लेवल्स ऑफ इंप्रेशन, अब जैसे कभी ज़्यादा भी हो सकता है, कभी कम भी हो सकता है, किसी साइट पे ज़्यादा हो सकता है, किसी साइट पे कम हो सकता है, तो ये डिपेंड करता है। ठीक है ना, आज ऐड कौन कौन सी साइट पे चलाई, ठीक है ना, हर साइट की एक अथॉरिटी होती है, हर साइट का एक डिफरेंट पे आउट होता है। तो कई साइट्स जैसे अगर आज तक टाइम्स now पे चलती है मेरी ऐड तो ज़्यादा चार्ज होता है वहाँ पे। अब जैसे क्रिक बस पे चलती है तो भी ज़्यादा चार्ज होगा, अगर नौकरी पे चलती है तो भी ज़्यादा चार्ज होगा, लेकिन अगर कोई न्यू साइट A B C dot com है उस पर चलती है तो कम चार्ज होगा। तो साइट के लेवल के हिसाब से होता है। Because you don't pay for impression that were not viewable, you may want to increase your max viewable CPM bid to achieve the same level of spend and traffic volume. अभी Display में मैंने आपको एक ऑप्शन बताया था कि आप चाहते हो कि अगर आपकी ऐड बिलो द फोल्ड ना दिखे आप टिक कर दो, पार्क डोमेन्स में ना दिखे आप टिक कर दो, तो कभी दिखेगी नहीं, तो हमेशा व्यूबल पोजीशन में ही दिखेगी, तो वो ऑप्शन आप कर सकते हो यूज़। अगला देखते हैं क्या है option, Enhance CPC. Enhance CPC जो ऑप्शन है ना वो मैनुअल बिड के साथ काम करता है। Enhance CPC works with manual bidding. तो जब आप मैनुअल बिड सेट करते हो तो Google, ये भी स्मार्ट bidding strategy है, Google you know आपकी ऐड दिखाता है, फिर एक्सपेरिमेंट करेगा on the basis of browser used, on the basis of user location, on the basis of time of the day when user is searching.
तो उसके बेसिस पे you know आपकी बिड ज़्यादा भी हो सकती है, कम भी हो सकती है, किसको दिखानी है किसको नहीं दिखानी, किसके चांसेस ज़्यादा है कन्वर्ट होने के, किसके नहीं है, ठीक है ना, उसके हिसाब से दिखाता है। सीपीसी में तो सबको दिखा देगा, एनहांस सीपीसी में लेकिन you know देखते हैं क्या लिखा है। Enhance CPC helps you get more conversions. Obviously जिसको वो दिखा रहा है और जहाँ पे उसको लग रहा है कि ये बंदा क्लिक भी करेगा और कन्वर्ट भी हो सकता है, उसी को दिखा रहा है, तभी वो बोल रहा है this bidding strategy helps you get more conversion from manual bidding. E C P C, enhance CPC works by automatically adjusting your manual bids for clicks. अब मैनुअल बिड को एडजस्ट करती है, ठीक है ना, अप भी करती है जब चांसेस ज़्यादा होते हैं, डाउन भी करती है जब चांसेस कम होते हैं। Clicks that seems more or less likely to lead to a sale or conversion on your website. Unlike target CPA, which automatically set bids based on the target CP cost per conversion, eCPC is constrained by your max CPC bids when optimizing for conversion. ठीक है, तो टारगेट सीपीए में तो सीपीसी डिसाइड कर लिया और सबको दिखाता है। ईसीपीसी में you know probability पे दिखाता है कि चांसेस हैं तो ज़्यादा भी चार्ज कर सकता है, नहीं है तो कम भी चार्ज कर सकता है, तो बहुत ये फ्लेक्सिबल है। For search and display campaigns, enhance CPC helps increase conversion while trying to keep your cost per conversion same as you are getting with manual bidding. ठीक है, कभी ज़्यादा चार्ज करता है, कभी कम चार्ज करता है, लेकिन एवरेज हमेशा क्या रहती है, जो आपने मैनुअल बिडिंग दी है, आपने बोला मैं सौ रुपये दूंगा मैक्सिमम, तो ज़्यादा भी चार्ज करेगा कम भी चार्ज करेगा, लेकिन एवरेज क्या होगी, इक्वल टू और लेस देन हंड्रेड। ठीक है, तो वो चीज़ रहेगी इसके अंदर। E C P C looks for ad auctions that are more likely to lead to conversion. तब दिखाता है आपकी एड, उसको दिखाता है, उस टाइम पे दिखाता है जब चांसेस ऑफ कन्वर्जन ज़्यादा होते हैं, then raises your maximum CPC, तब आपकी बिड बढ़ा देता है to compete harder for those clicks. तो मतलब हर कोई उसी को दिखाना चाहता है। आप सपोज सब लोगों ने एनहांस सीपीसी ले रखा है, ठीक है ना, तो ऑब्वियसली जब सब कम्पीट कर रहे हैं with the same bidding strategy, तो उसी को टॉप पे दिखाएगा जो ज़्यादा पे करेगा, सेकंड नंबर पे जो कम, फिर और कम, फिर और कम। Google ads will lower your bid, ठीक है, जहाँ पे चांसेस कम है कम कर देगा bid. E C P C will try to keep your average C P C below the max C P C you set, but may exceed your max C P C for short period of time. तो बढ़ाएगा भी, कम भी कर सकता है, ठीक है ना। कहीं पे मैंने पढ़ा था कि अप टू थर्टी परसेंट तक बढ़ा सकता है, लेकिन मे बी कोशिश करेगा कि वो एवरेज उतना ही लाए जितना आपका मैक्स सीपीसी है। तो ये होता है एनहांस सीपीसी। तो ये किसके साथ चल रहा है, मैनुअल सीपी के साथ चल रहा है। फ्लेक्सिबल बिडिंग है, परफॉर्मेंस के बेसिस पे ऊपर भी जा सकता है, परफॉर्मेंस के बेसिस पे नीचे भी आ सकता है, लेकिन एवरेज कोशिश करेगा आपको वही देगा जितना आपने सेट किया। अगला ऑप्शन है टारगेट आरओएस। जब हम अपनी कन्वर्जन सेट करते हैं, मैं बिडिंग की बात नहीं कर रहा यहाँ पे, मैं कन्वर्जन सेट करते हैं, तो जब कन्वर्जन सेट करते हैं तो वहाँ पे एक ऑप्शन आता है conversion value, जो मैं हमेशा छोड़ देता हूँ, ठीक है, मुझे नहीं सेट करना होता। लेकिन ये टारगेट आरओएस का मतलब क्या है, target return on ad spend. जैसे आपने कन्वर्जन सेट किया तो आपने बोला कि एक कन्वर्जन जो है ना वो मेरे लिए हज़ार रुपये का कन्वर्जन है। आप सपोज एक दिन में पाँच हज़ार रुपये लगाते हो और आप एक्सपेक्ट करते हो कि कन्वर्जन की बात हो रही है यहाँ पे, clicks की नहीं हो रही, आप एक्सपेक्ट करते हो कि पांच लीड्स आए मेरे पास, तो हर एक लीड क्या होती है, कन्वर्जन होती है मार्केटिंग के पर्सपेक्टिव से देखा जाए।
तो आप सेट करोगे कि एक conversion की वैल्यू आपके लिए हज़ार रुपये, ठीक है ना। आप खर्च रहे हो पाँच हज़ार रुपये, पाँच conversion आ रही है, तो अगर आपने हर conversion की वैल्यू भी दी हुई है हज़ार रुपये, तो फाइव इंटू थाउजेंड पाँच हज़ार रुपये। फॉर्मूला क्या है, conversion value कितनी आ गई टोटल आपके पास, फाइव इंटू थाउजेंड, पाँच conversion आई है, डिवाइडेड बाय आपने पैसे कितने खर्चे, पाँच हज़ार, रिटर्न ऑन एड स्पेंड कितना हो गया one. Every five thousand you are spending you are getting a return of five thousand rupees, तो हो गया वन। अगर आप खर्चते दो हज़ार रुपये और आता पाँच हज़ार रुपये, तो कितना होता, उसके हिसाब से परसेंटेज निकल जाता, ठीक है ना। अगर आपने खर्चे एक हज़ार रुपये और conversion value है पाँच हज़ार की, तो उसके हिसाब से आ जाता, ठीक है ना। तो आता twenty percent, five thousand divided by one thousand, five, five percent, ठीक है ना। फाइव परसेंट बोलेंगे इसको, ठीक है ना। For every one rupee you are spending you are getting a return of five rupees, ऐसे इसको कैलकुलेट करते हैं, ठीक है। तो इसके लिए जब आप conversion बनाते हो तो सबसे इंपॉर्टेंट क्या है कि जो आपकी ये चीज़ होती है, मैं आपको दिखाता हूँ प्रैक्टिकल। तो मैं चलता हूँ यहाँ पे किसी अकाउंट में जाना पड़ेगा पहले मुझे, Digital Udit पे चलते हैं। Digital Udit पे जाके टूल्स पे चलेंगे, conversions पे जाएंगे। तो जैसे पहले हमने conversion सेट किया था, ये हम you know conversion value की बात कर रहे हैं यहाँ पे। तो यहाँ पे अगर मैं प्लस पे क्लिक करता हूँ और न्यू conversion क्रिएट करता हूँ, दिखाता हूँ आपको। Conversion का भी एक सेपरेट वीडियो बना हुआ, उस टाइम भी नहीं बताया था ये, तब भी हमने वैल्यू नहीं ली थी, अभी वैल्यू लेके बताता हूँ। तो यहाँ पे जो भी कैटेगरी आपने लेना है, submit lead form, lead form नाम आ गया। Use the same value for each conversion. तो जैसे मैं बोल रहा हूँ कि मेरे लिए conversion की वैल्यू हज़ार रुपये, बाय डिफ़ॉल्ट वन था, हज़ार रुपये ले लिया आपने, ठीक है। यहाँ पे वन ले लेंगे और सेम वे conversion क्रिएट कर देंगे, ठीक है ना। तो ये एक क्या आपने क्रिएट कर लिया। अब conversion का कोड ऑलरेडी लगा हुआ है ये वेबसाइट में, तो आप बोल सकते हो कि ऑलरेडी लगा हुआ है, ठीक है ना, और ये वाला लगा सकते हो बस। तो ये तो हमने पहले डिस्कस किया हुआ। तो कहने की बात है यहाँ पे कि अगर आप अपनी ये जो bidding strategy में बना रहा था, इसको आप किसी कैंपेन के साथ, ये जो मैंने conversion बनाया था अभी, अब इसको conversion को अप्लाई कैसे करें, तो चलते हैं, इसको नेक्स्ट कर देता हूँ, डन कर देता हूँ। मतलब एक conversion मैंने क्रिएट कर लिया यहाँ पे। अब इस conversion को अप्लाई कैसे करना है वो देखते हैं। तो चलते हैं यहाँ पे, बैक करेंगे। बैक करने के बाद हम चलते हैं किसी कैंपेन के अंदर, न्यू कैंपेन बना के दिखाता हूँ आपको एक।
ऐड न्यू कैंपेन। वैसे हम एक चीज़ हमेशा करते हैं, अभी मैं बताऊंगा कि आप कभी-कभी इग्नोर करना चाहो तो कर भी सकते हो। जब आप न्यू कैंपेन क्रिएट करते हो तो बहुत बार आपको you know goals दिए जाते हैं और फिर Google इन्हीं गोल्स के हिसाब से you know audience focused ad चलाता है। लेकिन कभी-कभी आप create a campaign without a goals guidance कर सकते हो। जो पहले Google जब होता था पुराना, जब ये गोल्स नहीं आते थे तो कोई ऑब्जेक्टिव नहीं होता था ऊपर, सीधा ये ऑप्शन आते थे सारे। तो यहाँ पे सपोज मैंने Search लिया, फिर मैंने वेबसाइट विजिट लिया, फिर यहाँ वेबसाइट का यूआरएल डालते हैं एक सेकेंड, ठीक है, पेश कर दिया मैंने यहाँ पे। कंटिन्यू करेंगे। अब यहाँ पे कैंपेन नेम, नेटवर्क्स, इनको मैं टच नहीं कर रहा, मैं आपको बता रहा हूँ बिडिंग कैसे अप्लाई करते हैं। Location, language, audience and budget and bidding. Bidding के अंदर यहाँ ड्रॉप डाउन में नहीं है जो मुझे चाहिए, select a bid strategy directly, इस पे आते हैं। पर जो मुझे चाहिए आर ओ एस वाली वो यहाँ पे भी है, तो यहाँ पे आके मैं सेट कर सकता हूँ कि मुझे एक्सपेक्टेड आर ओ एस कितना चाहिए, मुझे एड स्पेंड कितना चाहिए, मुझे you know अगर वन रुपीज़ खर्चने पे पाँच रुपये आ रहे हैं, कितना हो गया परसेंटेज। वन रुपी में अगर टू रुपये आते तो हंड्रेड परसेंट, ठीक है ना, हंड्रेड या टू हंड्रेड, हंड्रेड पे पाँच हज़ार खर्चे पाँच हज़ार आए तो हंड्रेड हुआ, पाँच हज़ार खर्चे दस हज़ार आए तो हंड्रेड परसेंट हुआ। तो आपका जो target return on ad spend है, जैसे मैं अभी कितना सेट करूंगा इसको हंड्रेड परसेंट, मतलब मैं अगर पाँच हज़ार रुपये लगा रहा हूँ तो उसमें मुझे पाँच लीड आनी चाहिए, पाँच कन्वर्जन आनी चाहिए, और एक कन्वर्जन का मैंने कितना दिया, हज़ार रुपये वैल्यू दी है। तो एक तो ये तरीका होता है करने का सिंपल। लेकिन अभी जो मैंने bidding strategy बनाई वो कहाँ से अप्लाई करेंगे, उस bidding strategy को बोलते हैं पोर्टफोलियो स्ट्रैटेजी। तो यहाँ पे क्लिक करेंगे, जो मैं वहाँ पे बना गया हूँ वो हो गई एग्जिस्टिंग, तो अभी फ़िलहाल तो नहीं दिखा रहा यहाँ पे, लेकिन यहीं पे आएगी, यहीं पे वो bid strategy आएगी जो मैंने अभी क्रिएट करी है, और फिर अकॉर्डिंगली मैं चीज़ों को ले सकता हूँ, ठीक है। तो इसमें नहीं आ रही, यूज स्टैंडर्ड स्ट्रैटेजी, फिर पोर्टफोलियो पे जाते हैं एक बार, तो वहाँ पे भी क्रिएट कर सकते हो और देखो यहाँ पे भी बना सकते थे। You don't have any portfolio strategy in your library, तो क्रिएट तो करी थी, अभी आ नहीं रही है, लेकिन यहाँ पे आएगी। आपने सिर्फ उसको चूज़ करना है, क्योंकि सब तो सेटिंग वहाँ पे कर दी आपने, चूज़ करना है और कंटिन्यू करके बाकी चीज़ें जैसे करते हो वैसे ही करनी है। अगर वहाँ पे जाके नहीं बनाते तो फिर आप ये ऑप्शन लेके क्रिएट न्यू पोर्टफोलियो स्ट्रैटेजी आप यहीं पे बना सकते हो, वहाँ पे जाने की ज़रूरत ही नहीं है। तो target R O A S percentage दे दो, पाँच हज़ार खर्च रहा हूँ, मुझे पाँच हज़ार का रिटर्न चाहिए, ठीक है ना। तो यहाँ पे इसको आप जैसे कंटिन्यू करोगे वो कंटिन्यू हो जाएगी। तो this way आप अपनी आर ओ ए एस, पहले आर ओ ए एस कैसे डिसाइड होती है, कितना चाहिए आपको, हंड्रेड चाहिए, टू हंड्रेड चाहिए, three hundred, four hundred, five hundred, fifty percent चाहिए, डिपेंड करेगा कि आपने conversion value कितनी सेट की है। मैंने conversion value सेट की हज़ार रुपये, मैं खर्चूंगा पाँच हज़ार रुपये, मैं चाहता हूँ कि पाँच लीड आए, पाँच लीड में एक की वैल्यू अगर हज़ार है तो पाँच की पाँच हज़ार हो गई, पाँच हज़ार में खर्च रहा हूँ, पाँच हज़ार में पाँच हज़ार का रिटर्न आ रहा है मेरे पास। वैल्यू के हिसाब से देखो, पाँच हज़ार खर्चे, पाँच लीड आई, एक लीड की वैल्यू हज़ार रुपये, तो रिटर्न भी तो पाँच हज़ार का आ गया। कितना आ गया रिटर्न वापस मेरे पास? सौ परसेंट, जितना खर्चा उतना वापस, सौ परसेंट रिकवर। पाँच हज़ार खर्चा, दस लीड आ गई, टू हंड्रेड परसेंट आ गया। लेकिन मैं कह रहा हूँ कि मेरा टारगेट है सौ परसेंट, ठीक है ना। तो टारगेट से थोड़ा कम भी हो सकता है और थोड़ा ऊपर भी जा सकता है, लेकिन यह आपकी तरफ से you know एक आपने मिनिमम उसको बता दिया कि I basically need at least hundred percent return on my you know जो मैं इन्वेस्ट कर रहा हूँ गूगल एड्स के अंदर, उसमें मुझे मिनिमम हंड्रेड परसेंट रिटर्न चाहिए। तो अकॉर्डिंगली दिखाएगा अब ऑडियंस को, जिसके चांसेस ज़्यादा होंगे, ठीक है ना। तो अच्छी bidding strategy है, लेकिन smart bidding strategy है Google अपने एंड पे ज़्यादा काम करता है। यहाँ पे जैसे यहाँ पे दिख रहा है एड ग्रुप नंबर वन स्पेंड किया हंड्रेड डॉलर्स, एक ही कन्वर्जन आई और वो जो प्रोडक्ट आपने बेचा वो you know मतलब एक कन्वर्जन से जो भी आपका रिटर्न आया वो था फिफ्टी डॉलर्स। अब खर्चा किया सौ रुपये, एक ही कन्वर्जन आई तो सीपीए कितना हो गया, कॉस्ट पर एक्विजिशन भी हंड्रेड हो गया। अगर सौ खर्च के दो आती तो ये पचास हो जाता, लेकिन क्योंकि एक ही आई और जो आपके प्रोडक्ट की वैल्यू थी वो पचास थी, तो आपने खर्चे सौ आए पचास, तो आर ओ एस कितना हो गया पॉइंट फाइव, ठीक है ना। और अगर आपने सौ खर्चे, कन्वर्जन यहाँ पे भी एक आया, सौ रुपये का पड़ा और रेवेन्यू आया आपका तीन सौ, तो आर ओ एस हो गया थ्री। तो मैं परसेंटेज की बात कर रहा हूँ तो मैं हंड्रेड टू हंड्रेड थ्री हंड्रेड की बात करूँगा। पॉइंट फाइव को मतलब फिफ्टी परसेंट ही तो आया वापस, यहाँ पे थ्री हंड्रेड हुआ तो ये थ्री टाइम्स हो गया, ठीक है ना। तो थ्री हंड्रेड परसेंट बोल लो या थ्री टाइम्स बोल लो, एक ही बात है। तो ये हो गया आर ओ एस। अगला देखते हैं, अगला है टारगेट आउटरैंकिंग शेयर, जो पहले था अब नहीं है। तो होता क्या था यहाँ पे, टारगेट आउटरैंकिंग शेयर, मैं ए बी सी डॉट कॉम हूँ और एक्स वाई जी एक मेरा कॉम्पिटिटर है, तो x Y Z dot com हमेशा टॉप पे आता है। तो मैं Google को बोल सकता हूँ कि मुझे किसको आउटरैंक करना है ऑक्शन में, मुझे किसको बीट करना है रैंकिंग में, एक्स वाई जी को। तो मैंने डाला x Y Z dot com. अब वो मुझसे पूछता है कि सपोज अगर मैं आपकी ऐड सौ बार दिखाता हूँ ओवरऑल, तो आपको कितना परसेंटेज ऑफ द टाइम्स उसके ऊपर आना है और बाकी टाइम जैसे नॉर्मल आप उसके नीचे भी हो सकते हो ऊपर भी हो सकते हो, लेकिन फॉर श्योर आपको कितना परसेंटेज ऑफ द टाइम्स उसको आउट रैंक करना है। तो आप वहाँ पे परसेंटेज में देते हो टेन परसेंट ट्वेंटी परसेंट, क्योंकि वो एक बड़ा प्लेयर है, मान लो वो बिड ज़्यादा देता है क्योंकि वो हमेशा टॉप पे आना चाहता है। तो अगर आप उसको आउट रैंक करोगे तो ऑब्वियसली उससे ज़्यादा पे करोगे, Google आपसे उससे ज़्यादा चार्ज करेगा। तो आप सोचो कि अगर आपका लिमिटेड बजट है और आप fifty percent of the times उसके ऊपर आओगे तो हो सकता है जितने clicks आपके आने थे उससे आधे आएंगे। नॉर्मल अगर आप आते हैं उसके नीचे या कहीं और तो ट्वेंटी clicks आ सकते हैं, लेकिन क्योंकि आपने उसको आउट रैंक करने की सोची तो आपका आधे clicks में ही बजट खत्म हो गया। तो वैसा कुछ सोचना पड़ेगा। तो ये ऑप्शन Google ने हटा दिया, अब नहीं है, पहले था। लेकिन यहाँ पे आपको एक चीज़ क्या देखनी है, यहाँ पे एक जो नेगेटिव पॉइंट था, अब तो स्ट्रेटजी नहीं है, वो ये था कि आप एट अ टाइम एक ही कॉम्पिटिटर ले सकते थे बस। और अगर आप दस bidding strategy बनाओगे दस कॉम्पिटिटर लेके, लेकिन कैंपेन में भी एक ही टारगेट कर सकते हो, ठीक है ना, तो बात बनेगी नहीं इसमें। आते हैं नेक्स्ट पे, टारगेट Search पेज लोकेशन, ये बहुत अच्छा ऑप्शन है। अब वो आपसे पूछ रहा है कि Search पेज लोकेशन, ये bidding strategy का नाम है टारगेट Search पेज लोकेशन, मतलब ये स्ट्रेटजी सिर्फ Search नेटवर्क के लिए, ठीक है ना, Display के लिए नहीं, Video के लिए नहीं, किसी के लिए नहीं।
वो बोलेगा यहाँ पे कि आपको टॉप पे आना है या एनीवेयर आना है। ये एब्सोल्यूट टॉप पे आना है। एब्सोल्यूट टॉप मतलब फर्स्ट टॉप मतलब टॉप फोर, और एनीवेयर मतलब जो बच गया बॉटम थ्री। तो वो आप डालोगे कि मुझे एब्सोल्यूट टॉप पे आना है। फिर पूछेगा आपसे कि hundred percent of the times आना है, fifty percent of the times आना है, twenty percent of the times आना है। तो जितना आप सेट करो, क्योंकि ऊपर आओगे तो पे ज़्यादा करना पड़ेगा, ज़्यादा पे करोगे, देखो आपको तो क्लिक से मतलब है, लीड से मतलब है। चौथे नंबर पे भी आने से लीड्स आ सकती हैं, ज़रूरी नहीं कि पहले पे आने से ही लीड आए। अगर चौथे में आने से चालीस रुपये देना है और टॉप पे आने से सौ रुपये देना है, तो चालीस रुपये ज़्यादा अच्छा है मेरे लिए, ठीक है ना। तो टारगेट Search page लोकेशन ठीक है, ऊपर भी आ जाओ यार, ट्वेंटी परसेंट आ जाओ, रिस्पॉन्स अच्छा आता है अगले दिन थर्टी कर दो, अगले दिन फोर्टी कर दो, अगले दिन फिफ्टी कर दो। पैसे तो ज़्यादा लगेंगे, लेकिन अगर रिस्पॉन्स अच्छा आ रहा है कंपैरेटिवली तो फिर धीरे धीरे करके बढ़ा सकते हैं, लेकिन स्टार्ट हमेशा थोड़े से करो। टारगेट Search पेज लोकेशन, अभी इसका प्रैक्टिकल दिखाता हूँ आपको। अगला ऑप्शन है मैक्सिमाइज conversion value. मैक्सिमाइज लग गया मतलब ऑटोमेटिक फीचर हो गया। कन्वर्जन तो पहले भी था कि Google अपने आप डिसाइड करेगा और मुझे मैक्सिमम कन्वर्जन देगा। तो पहले कन्वर्जन जो था वो अमाउंट पे चल रहा था, अभी जो कन्वर्जन है ना वो वैल्यू पे चल रहा है। पहले मैंने आपको बोला था मैक्सिमाइज कन्वर्जन में वो कन्वर्जन कैसे ट्रैक करता है, कितने कन्वर्जन आए हैं, कितने clicks में आए हैं, कितना पैसा खर्च हुआ उससे। अभी वो कन्वर्जन नहीं देख रहा, वो देख रहा है conversion value. तो conversion value का मतलब क्या हो गया, आर ओ एस। तो इसको बोल सकते हो आप मैक्सिमम आर ओ एस, जिसका नाम दे दिया मैक्सिमाइज conversion value. एक आर ओ एस हो गया, एक मैक्सिमाइज आर ओ एस हो गया, ये वाला ऑप्शन। एक टारगेट सी पी हो गया, एक मैक्सिमाइज कन्वर्जन हो गया, एक मैनुअल clicks हो गया, एक मैक्सिमाइज clicks हो गया। फिर ये ऑप्शन एक नया आ गया। तो बेसिकली तीन ऑप्शन में तो मैनुअल और ऑटोमेटेड हो गए, छः हो गए, एक Search पेज लोकेशन हो गया, ये वाला आप चलता नहीं है। तो छः और सात ऑप्शन, सात bidding strategy है। तो चलो प्रैक्टिकल दिखाता हूँ आपको कैसे क्रिएट करते हैं। तो जैसे मैं उसी पेज पे, अभी तो मैं कैंपेन वाले पेज पे हूँ, अब मैं दोबारा चलता हूँ टूल्स पे। टूल्स पे जाने के बाद मैं चलता हूँ यहाँ पे bidding strategies पे। इसको छोड़ देंगे अभी, कैंपेन को डिस्कार्ड करेंगे। पहली bidding strategy, अब मैनुअल सीपीसी नहीं होती यहाँ पे, यहाँ पे एक दो तीन चार पाँच छः है। टारगेट इंप्रेशन शेयर से शुरू करके दिखाता हूँ क्योंकि हटके है। तो टारगेट इंप्रेशन शेयर के अंदर Digital Udit अकाउंट चूज कर लिया मैंने। तो टारगेट इंप्रेशन शेयर ऐसे डाला आपने, पूरा भी दे सकते हो, ठीक है। फिर कैंपेन किसमें ये bidding strategy अप्लाई करनी है वो बाद में भी कर सकते हैं। अब आपको Search पेज लोकेशन को टारगेट कर रहे हो, लेकिन कौन सी लोकेशन, एब्सोल्यूट टॉप एनीवेयर, तो टॉप भी ठीक है, एब्सोल्यूट टॉप पे नहीं क्या जरूरत है। Percentage impression share to target, मतलब अगर आपके सौ इंप्रेशन दिखाने हैं Google ने तो कितना परसेंटेज ऑफ द टाइम्स आप टॉप पे आना चाहते हो। तो मैं बोलता हूँ start with thirty percent of the times मुझे टॉप पे दिखाओ और बाकी टाइम्स नहीं पे भी दिखाओ। अच्छा, अब यहाँ पे मैक्सिमम लिमिट भी है। अब ऊपर दिखाने के चक्कर में अगर you know बहुत ज़्यादा बिड एक्सीड हो गई तो, तो फिर आप खाली हो जाओगे। तो यहाँ पे हम मैक्सिमम सीपीसी बिड लिमिट में एक लिमिट दे देते हैं, सपोज वन ट्वेंटी रुपीज़ कि इससे ऊपर नहीं जाना। तो दिस वे आप क्रिएट कर सकते हो टारगेट इंप्रेशन शेयर की, मतलब आपने जो अपनी वेबसाइट की इंप्रेशन दिखाने हैं उसकी आप पोजीशन टारगेट कर सकते हो कि एब्सोल्यूट टॉप पे, टॉप पे या एनीवेयर पे, ठीक है। एनीवेयर भी ले सकते हो, एनीवेयर तो वैसे भी आती है, या तो टॉप लोगे या तो एब्सोल्यूट टॉप लोगे। बजट का इशू नहीं है, बिड ज़्यादा नहीं है आपकी फील्ड में, तो आप एब्सोल्यूट टॉप लेके रखो। अगर बहुत सारे लोग एब्सोल्यूट टॉप ले लेंगे तो क्या होगा, और भी बहुत सारे फैक्टर्स हैं। फिर बजट किसका ज़्यादा है, हिस्टोरिकल परफॉर्मेंस किसकी ज़्यादा बढ़िया है, क्वालिटी किसकी ज़्यादा बढ़िया है, और भी बहुत सारी चीज़ें आ जाती हैं। तो quality score के बारे में बाद में बात करेंगे डिफरेंट वीडियो में। तो ये हमारी एक bidding strategy बन जाएगी। अगले पे आते हैं टारगेट सीपीए। सीपीए में ठीक है, अब यहाँ पे स्ट्रैटेजी का नाम दो, कितना अमाउंट आप पे करना चाहते हो। जैसे मैंने बोला कि एक कन्वर्जन मेरे लिए हज़ार रुपये की है, तो ये पहले मुझे चेक करना है कि अभी तक मैंने कितना स्पेंड किया है और उस स्पेंड में कितने कन्वर्जन आए हैं, तो पर कन्वर्जन की वैल्यू आ जाएगी। अगर ये अमाउंट उससे बहुत कम है या थोड़ा भी कम है तो गूगल जब इसको सीपीसी में कन्वर्ट करेगा तो अगर कॉम्पिटिटिव जो मार्केट में रेट चल रहा है उससे अगर ज़्यादा कम होता है तो मेरी ऐड नहीं दिखाएगा। जब दिखाएगा नहीं तो ना ट्रैफिक आएगा, ना लीड्स आएगी, ना कन्वर्जन आएगी, तो दूर की बात हो गई। अमाउंट बढ़ाना पड़ेगा, बढ़ाऊंगा तो फिर रिजल्ट आने शुरू होंगे। तो ये हो गया आपका टारगेट सीपीए, मतलब एक मैनुअली आप बता रहे हो कि मैं इतना पे करूंगा कन्वर्जन के लिए, उसके बेसिस पे दिखाएगा। अब ये हो गया आपका टारगेट सीपीए। और इसी का ऑटोमेटेड फीचर कौन सा बताया था, मैक्सिमाइज कन्वर्जन। तो मैक्सिमाइज कन्वर्जन के अंदर bidding strategy का नाम दे दो और कुछ पूछ ही नहीं रहा आपसे, क्योंकि मैक्सिमाइज का मतलब ही क्या है, ऑटो, कुछ पूछेगा ही नहीं यहाँ पे आपसे, सब कुछ ऑटोमेटिकली करेगा, बस आपको एश्योरेंस दे रहा है कि you will get maximum conversions within your budget. तो जहाँ पे मोस्ट कन्वर्जन की बात करते हैं तो बी रेडी, पे भी ज़्यादा करना पड़ेगा। अगली स्ट्रैटेजी तो ये हो गई सीपीए के साथ मैक्सिमाइज कन्वर्जन, मैक्सिमाइज clicks, ठीक है, देख लो ये भी। तो ये आपने मैं अकाउंट लिया, मैक्सिमाइज clicks दिया। अब ये मैक्सिमाइज clicks यहाँ पे आने की क्या ज़रूरत है, ये तो आप अकाउंट लेवल जब आप कैंपेन बनाते हो तभी ले सकते हो, तो इसको यहाँ पे बनाने की ज़रूरत नहीं है एज अ पोर्टफोलियो स्ट्रैटेजी। तो पोर्टफोलियो स्ट्रैटेजी सीपीए भी वहाँ पे होता है, वैसे आरओएस भी वहाँ पे होता है, लेकिन स्टिल बनाना चाहो तो बना सकते हो। तो सीपीए बता दिया, मैक्सिमाइज कन्वर्जन बता दिया, मैक्सिमाइज clicks की कोई वैल्यू नहीं है, टारगेट इंप्रेशन शेयर बता दिया। अब बच गए दो, आरओएस और conversion value. तो मैंने अभी आपको क्या बोला, target ROAS is manual ROAS and maximise conversion value is automatic ROAS। तो टारगेट आरओएस में चलते हैं पहले। तो यहाँ पे फिर से मैंने अपना अकाउंट चूज किया, ठीक है ना। यहाँ पे मैं अपना कुछ भी नाम दे सकता हूँ, कितना रिटर्न मैं एक्सपेक्ट कर रहा हूँ। पहले कन्वर्जन बनाना पड़ेगा, जिसके अंदर आपको कन्वर्जन की वैल्यू भी देनी पड़ेगी उस वैल्यू के हिसाब से, ठीक है। जैसे एग्जांपल मैंने आपको दे दिया, अगर मैं बोलता हूँ मुझे हंड्रेड परसेंट तो रिटर्न चाहिए ही चाहिए, पाँच हज़ार खर्चूँ तो अगर मेरे कन्वर्जन की वैल्यू हज़ार रुपये है तो पाँच कन्वर्जन चाहिए मुझे, तो मेरा टारगेट है ये। तो वो देख लेगा अपने आप कि वो ये टारगेट अचीव कैसे करना है, वो तो Google के ऊपर है, ऑटोमेटिक ऑप्शन है, मैं तो कुछ नहीं कर सकता। Google डिसाइड करेगा किसको दिखानी है किसको नहीं दिखानी, किसके चांसेस ऑफ क्लिक ज़्यादा है, किसके चांसेस ऑफ कन्वर्जन ज़्यादा है। तो ये तो हो गया, आपने परसेंटेज बता दी। अब अगला जो लास्ट ऑप्शन बचा है conversion value, इसमें कुछ बताने वाला है? कुछ भी नहीं बताने वाला। तो मैं कुछ भी नहीं बता रहा, वो परसेंटेज ऊपर होती है कि नीचे होती है वो सब Google के हाथ में है। पहले तो फिर भी मैंने बता दिया कि एटलीस्ट मुझे हंड्रेड परसेंट चाहिए, ऊपर देगा तो बहुत अच्छी बात है, नीचे ना दे, यहाँ पे तो वो भी नहीं पूछ रहा। तो ये क्या हो गया, टारगेट आर ओ एस का ऑटोमेटिक वाला ऑप्शन, मैक्सिमाइज आर ओ एस या मैक्सिमाइज conversion value, कि मुझे मैक्सिमम से मैक्सिमम conversion value चाहिए। जैसे वहाँ पे तो हमने बोला था कि हमें एटलीस्ट हंड्रेड परसेंट तो दे दो, लेकिन यहाँ पे हमसे नहीं पूछ रहा, तो इसका मतलब क्या है कि Google विल डिसाइड, ठीक है ना। तो ये हमारी थी bidding strategies, और जो भी bidding strategy आप बनाओगे साथ साथ ही कैंपेन चूज कर सकते हो किस कैंपेन में इसको अप्लाई करना है। तो जब आप कैंपेन बनाते हो, जब कोई भी आपने यूज़ कर रखी हो, जब आप यहाँ पे आके चूज कर लोगे कोई भी कैंपेन, तो वो पहले वाली हट जाएगी और नई वाली अप्लाई हो जाएगी, ठीक है। तो दिस वे आप कर सकते हो। तो ये आपके जितने भी कैंपेन हैं आपको पता है, अगर आपने बनाया है तो आपको सब चीज़ें पता होंगी। तो यहाँ पे bid strategy का नाम दो, ठीक है। इसमें कुछ कर नहीं सकते, सिर्फ सेलेक्ट कैंपेन करना है कि किस किस में ये अप्लाई करना है, सेव कर दो, अप्लाई हो जाएगी, कुछ भी नहीं करना। हर bidding strategy में मैंने आपको एक ऑप्शन दिखाया है सेलेक्ट कैंपेन, दोबारा देख लेते हैं। तो अगर मैं bidding strategy लेता हूँ और टारगेट इंप्रेशन शेयर लेता हूँ, तो इसमें सेलेक्ट कैंपेन आ रहा है, आ रहा है, तो मतलब यहीं पे कर सकते हैं, यहीं पे हो सकता है, कैंपेन में जाने की कोई ज़रूरत ही नहीं है। फिर अगला आता है maximise conversion, select campaign, campaign में जाने की कोई ज़रूरत नहीं है, यहीं से कैंपेन सेलेक्ट हो जाएगा। मैक्सिमाइज clicks इसमें भी दिया हुआ है, लेकिन ये तो मैं बोलता हूँ वहीं पे बना दो। फिर टारगेट सीपीए यहाँ पे भी दिया हुआ है, तो हर जगह पे ऑप्शन दिया हुआ है। तो आपको ये बनाने के बाद पर्टिकुलरली कैंपेन में जाके इसको अप्लाई करने की कोई भी ज़रूरत नहीं है, क्योंकि आप यहीं से उसको कैंपेन को चूज़ करोगे, वहाँ पे अपने आप अप्लाई हो जाएगी। तो दिस वे आप अपनी bidding strategies देखो पहले कि आपको कौन सी रखनी है, सीपीए रखनी है, मैनुअल रखनी है, ऑटोमेटिक रखनी है, clicks पे चलानी है, इंप्रेशन पे चलानी है, उसके हिसाब से आप bidding strategy बनाओ और अप्लाई कर दो। तो इस वीडियो में इतनी बात करेंगे। See you in the next video, thank you.